सुप्रभात विद्यार्थियों, आज हम मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित कविता कैकेयी का अनुताप पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों, कविता पढ़ना शुरू करते हैं। यह सच है तो अब लौट चलो तुम घर को, चौंके सब सुनकर अटल कैकेयी स्वर को। सबने रानी की ओर अचानक देखा, वैदव्य तुषार वृथा यथा विदुलेखा। बैठी थी अचल तथापि असंख्य तरंगा, वह सिंही अब थी ह ह गोमुखी गंगा। हाँ जनकर भी मैंने नहीं भरत को जाना, सब सुन लें तुमने स्वयं अभी यह माना। ये सच है तो फिर लौट चलो घर भैया, अपराधिन मैं हूँ तात तुम्हारी मैया। वैधव्य अर्थात विधवापन, विदुलेखा अर्थात चांदनी, अचल अर्थात स्थिर, गोमुखी गंगा अर्थात गोमुख से निकलने वाली निर्मल गंगा, जनकर अर्थात जन्म देकर, तात अर्थात पुत्र। बच्चों, क्या आपको पता है श्री राम के वन चले जाने के बाद भरत उन्हें वापस लाने के लिए गुरु वशिष्ठ और राजा जनक आदि के साथ चित्रकूट नामक पर्वत पर जाते हैं। उनके साथ वहाँ कैकेयी भी जाती है। वहाँ सभा होती है। श्री राम भरत का आग्रह सुनकर उनके गुणों की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि भरत तो इतना महान है कि उसे जन्म देने वाली माँ भी उसे नहीं पहचान सकी। कैकेयी भी श्री राम से अयोध्या चलने का आग्रह करती है। यह सच है तो अब लौट चलो तुम घर को, चौंके सब सुनकर अटल कैकेयी स्वर को। कैकेयी कहती है कि राम ने यह माना है कि भरत को जन्म देने वाली माँ कैकेयी उसको नहीं समझ सकी। अगर यह सत्य है तो राम इस सत्य को मानकर घर लौट चले। कैकेयी के इस अटल स्वर को सुनकर चित्रकूट में उपस्थित सब लोग आश्चर्य से चौंक उठते हैं। सबने रानी की ओर अचानक देखा, वैदव्य तुषारवृता यथा विदुलेखा। सब लोग रानी कैकेयी की ओर अचानक देखते हैं। उस समय विधवापन के दुख से पीड़ित रानी ऐसी लग रही थी मानो कोहरे से ढकी चांदनी हो। बैठी थी अचल तथापि असंख्य तरंगा, वह सिंही अब थी ह ह गोमुखी गंगा। कैकेयी देखने में तो बिल्कुल निश्चित बैठी थी, लेकिन उसके मन में हजारों भाव उठ तथा मिट रहे थे। वह शेरनी अब गोमुखी गंगा के समान अर्थात शांत तथा पवित्र दिखाई दे रही थी। हाँ जनकर भी मैंने नहीं भरत को जाना, सब सुन लें तुमने स्वयं अभी यह माना। यह सच है तो फिर लौट चलो घर भैया, अपराधिन मैं हूँ तात तुम्हारी मैया।
कैकेयी फिर कहती है, यह सत्य है कि भरत को जन्म देकर भी उसे समझ पाने में वह असमर्थ रही है। इसी तथ्य पर वह राम से अयोध्या लौटने का आग्रह करते हुए कहती है कि उसकी माँ कैकेयी अपराधीन है, भरत का इसमें कोई दोष नहीं है, इसलिए वह भरत के भाई होने के नाते अयोध्या वापस लौट चले। इन पंक्तियों में कैकेयी की आत्मग्लानि प्रकट की गई है और राम से अयोध्या लौटने का अनुरोध किया गया है। कैकेयी के विधवा रूप का मार्मिक चित्रण किया गया है। वैधव्य तुषारवृता तथा यथा विदुलेखा में उपमा अलंकार है। बैया और मैया में सुंदर तुकबंदी है। संवाद शैली का प्रयोग हुआ है। दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है। यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ, तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो मत रोको मुझे, कहूँ सो सुन लो, पाओ यदि उसमें सार, उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं, राई भर भी अनुताप न करने पाऊं। कैकेयी आत्मग्लानि और पश्चाताप की भावना से पीड़ित होकर कहती है, दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है। कैकेयी कहती है कि कसम खाना व्यक्ति की दुर्बलता का ही परिचायक है, लेकिन अबला नारियों अर्थात बलहीन नारियों के लिए कसम खाकर अपनी सच्चाई को प्रकट करने के सिवाय उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता। कैकेयी कहती हैं, यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ, तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। कैकेयी कसम खाकर कहती है कि यदि उसे वर मांगने के लिए भरत ने उकसाया हो तो वह पति राजा दशरथ की तरह पुत्र को भी खो दे। आगे कैकेयी कहती है, ठहरो मत रोको मुझे कहूँ सो सुन लो, पाओ यदि उसमें सार उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं, राई भर भी अनुताप न करने पाऊं। कैकेयी के ऐसे कठोर वचन सुनकर वहां उपस्थित सभी लोग उसे ऐसा कहने से रोकते हैं, लेकिन तब कैकेयी उनसे कहती है, ठहरो, उसे रोको नहीं। उस समय वह जो कुछ भी कहे उसे शांतिपूर्वक सुन लो। यदि कैकेयी के कथनों में कुछ सार हो अर्थात वह ग्रहण करने योग्य दिखाई दे तो उसे ग्रहण कर लें। आगे कैकेयी कहती है कि उसने पहाड़ जैसा पाप किया है, इसलिए वह मौन कैसे रह सकती है। इतने बड़े पाप के लिए वह राई भर भी अर्थात थोड़ा सा भी पश्चाताप न करे।
इन पंक्तियों में कैकेयी की शारीरिक और मानसिक शिथिलता प्रकट कर उसके पश्चाताप की चरम सीमा दिखाई गई है। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं। बच्चों, यहाँ पे पहाड़ सा पाप में उभया अलंकार है। इसमें प वर्ण की आवृत्ति से शब्दालंकार अनुप्रास है और सा शब्द के प्रयोग से अर्थालंकार उपमा है, इसलिए यह उभया अलंकार है। भाषा आकर्षक तथा प्रभावमयी है। भरत को निर्दोष बताकर उसके चरित्र के गौरव की रक्षा की गई है। कैकेयी का पश्चाताप दिखाकर उसके चरित्र को उज्जवल बनाने का प्रयत्न भी किया गया है। संवाद शैली का प्रयोग हुआ है।